अपार धन की प्राप्ति हर मनुष्य की चाहत होती है। अपार धन चाहने वालों की इच्छा भी अपार होना जरूरी है। सिर्फ चाहने से धन नहीं मिलता, उसके लिए मन में तड़प होना भी जरूरी है। अपार धन की प्राप्ति के लिए शुद्ध आचरण और शुद्ध विचार का होना भी बहुत जरूरी है। दरिद्रता, गरीबी या कर्ज से छुटकारा पाकर धनवान बनने के लिए यहाँ पर हम आपको बता रहे हैं कुछ आजमाए हुए अचूक उपाय, जिन्हें आजमा कर आप भी धनवान बन सकते हैं। विष्णु लक्ष्मी जी की पूजा। परमेश्वर के तीन रूपों में से एक भगवान विष्णु को पालनहार माना जाता है। विष्णु ने ब्रह्मा के पुत्र भृगु की पुत्री लक्ष्मी से विवाह किया था। शिव ने ब्रह्मा के पुत्र दक्ष की कन्या सती से विवाह किया था। विष्णु ही व्यक्ति को सुख, शांति और समृद्धि देने वाले देव हैं। विष्णु जी की पूजा और प्रार्थना करने से लक्ष्मी जी प्रसन्न होती हैं और लक्ष्मी जी के 18 पुत्रों की भी पूजा करने से धन की प्राप्ति होती है। विष्णु लक्ष्मी जी का एक बड़ा सा चित्र घर में रहना चाहिए। शालिग्राम की नित्य पूजा पंचामृत के स्थान के साथ चंदन आदि लगाकर की जानी चाहिए। विष्णु लक्ष्मी मंदिर में प्रति शुक्रवार को लाल रंग के फूल अर्पित किए जाने चाहिए। माँ लक्ष्मी की प्रतिमा के सामने 11 दिन तक अखंड ज्योत प्रज्वलित करें। 11वें दिन 11 कन्या को भोजन कराकर एक सिक्का और मेहंदी दें। शुक्रवार के दिन दक्षिणावर्ती शंख में जल भरकर भगवान विष्णु का अभिषेक करें। इस उपाय में माँ लक्ष्मी जल्दी प्रसन्न हो जाती हैं। दहली पूजा। प्रतिदिन सुबह उठकर विश्वास पूर्वक ये विचार करें कि लक्ष्मी जी आने वाली हैं। इसके लिए घर को साफ सुथरा करने और स्नान आदि से निवृत्त होने के बाद सुगंधित वातावरण कर दें। भगवान का पूजन करने के बाद अंत में दहली की पूजा करें। दहली के दोनों ओर साथिया बनाकर उसकी पूजा करें। साथिया के ऊपर चावल की एक ढेरी बनाएं और एक सुपारी पर कलवा बांधकर उसको ढेरी के ऊपर रख दें। इस उपाय से धन लाभ होगा। गाय को गुड़ खिलाएं। सवा पाँच किलो आटा और सवा किलो गुड़ लें। दोनों का मिश्रण कर रोटियां बना लें और गुरुवार के दिन सायंकाल गाय को खिलाएं। तीन गुरुवार तक ये कार्य करने से दरिद्रता समाप्त होती है। अपनी तिजोरी में दस के लगभग सौ से ज्यादा नोट रखें। जेब में हमेशा कुछ सिक्के रखें। खुद को धनवान मानना शुरू कर दें और उसी तरह से कपड़े पहने और जो भी आप खरीदना चाहते हैं उसके बारे में कल्पना करें। जो लोग खुद को दरिद्र मानते हैं वो हमेशा दरिद्र ही बने रहते हैं। हमेशा सकारात्मक सोचें और खुद को साफ और स्वच्छ बनाए रखें। प्रतिदिन मंदिर जाएं और जो मिला है उसके लिए धन्यवाद देने के साथ अपनी नई मांग रखें और उस मांग की पूर्ति का श्रद्धा और सबूरी के साथ इंतजार करें। प्रति बुधवार को गणेश जी को बेसन के लड्डू का भोग लगाएं। मंदिर में पांच तरह के फल या गुड़ और चने का दान करने से भी धन की प्राप्ति होती है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करना न भूलें।